अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, SimpleAndQuickRecipes में आज हम बना रहे हैं ChocolateIcecream,
जो कि बहुत ही कम चीज़ों से बनेगी और ये चीज़ें हर वक्त हमारे घर में मौजूद होती हैं। उसके लिए हमें जो चीज़ें चाहिए, दो ग्लास दूध, तीन packet chocolate chip biscuit, two tablespoon sugar.
आज की रेसिपी हम बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले हम बिस्किट लेंगे और इनको ब्लेंडर में डालकर इसका पाउडर बना लेंगे। बिस्किट का हमने पाउडर बना लिया है। हम इसमें ऐड करेंगे मिल्क। आप इन बिस्किट्स के अलावा कोई और भी बिस्किट यूज़ कर सकते हैं जो आपको पसंद हो। दो ग्लास मिल्क मैंने इसमें ऐड कर दिया है। अब हम इसको दो मिनट के लिए ब्लेंड करेंगे। दूध और बिस्किट को अच्छी तरह से मैंने ब्लेंड कर लिया है। अब हम एक पैन लेंगे और इस मिक्सचर को उसमें गाढ़ा होने तक पकाएंगे।
पैन में डालकर हम इसको मीडियम फ्लेम पर गाढ़ा करेंगे। इसको हम हिलाते जाएंगे ताकि ये नीचे ना लगे। मिक्सचर हमारा गाढ़ा हो चुका है। अब हम इसमें टू टेबलस्पून शुगर ऐड कर देंगे और इसको पाँच मिनट के लिए पकाएंगे। मिक्सचर हमारा गाढ़ा हो चुका है। अब हम एक बाउल में इसको निकाल लेंगे। इसको पाँच मिनट के लिए बीट करेंगे ताकि इसका टेक्सचर थोड़ा स्मूथ हो जाए और ये थोड़ा ठंडा भी हो जाए। ये देखें इसका टेक्सचर कितना स्मूथ हो चुका है। अच्छे से मैंने इसको बीट कर लिया है। अब हम एक कंटेनर लेंगे और उसमें इस मिक्सचर को ऐड कर देंगे और इसको अच्छे से कंटेनर में डालने के बाद इसको अच्छे से हिला लेंगे ताकि इसकी बबल्स ना बने। बच्चों के लिए आप इस तरह छोटे कंटेनर्स में भी डाल के रख सकते हैं। और फिर इसके बाद इस पर सीलिंग शीट लगाएंगे और इसको रबर बैंड कर, कर और सीलिंग शीट को इस तरह रबर बैंड से कवर कर देंगे और इसको टाइट कर देंगे ताकि इसके अंदर हवा ना जाए। कंटेनर को भी हम अच्छी तरह से बंद कर देंगे, टाइट करेंगे इसको भी ताकि इसके अंदर भी हवा ना जाए। छः से सात घंटों के लिए इसको फ्रीज़र में रख देंगे।
अच्छी तरह से इसको एयर टाइट कर लेना है ताकि इसके अंदर हवा ना जाए और बर्फ़ ना जमे। सात घंटे हो चुके हैं, Icecream हमारी तैयार हो चुकी है। ये देखें कितनी अच्छी से ये जम चुकी है। Icecream बिल्कुल रेडी हो चुकी है। बच्चों को इसी तरह आप घर में Icecream बनाकर दे सकते हैं। जी तो मज़ेदार से ChocolateIcecream हमारी बिल्कुल तैयार है। अगर मेरी रेसिपी आपको पसंद आए तो मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। अल्लाह हाफिज़।